इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fibrograce Tablet गर्भावस्था के चिकित्सीय समापन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा का एक एंटी प्रोजेस्टेशनल स्टेरॉइड वर्ग है। यह प्रोजेस्टेरोन की क्रिया को अवरुद्ध करके काम करता है, जो गर्भावस्था के विकास के लिए एक आवश्यक हार्मोन है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए Fibrograce Tablet अकेले या किसी अन्य दवा के संयोजन में दिया जाता है। इसे भोजन के साथ या अपने डॉक्टर की सलाह के रूप में लेना चाहिए। इसे मौखिक रूप से लिया जाना चाहिए। गोलियों को एक गिलास पानी के साथ पूरा निगल लेना चाहिए। यदि आप टैबलेट के सेवन के 45 मिनट के भीतर उल्टी का अनुभव करते हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें या कोई अन्य टैबलेट लें। दवा को अपना असर दिखाने में 24-48 घंटे लग सकते हैं और आपको रक्तस्राव का अनुभव होता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, उल्टी, गर्भाशय में ऐंठन, दस्त, गर्भपात के बाद संक्रमण और गर्भाशय से रक्तस्राव शामिल हैं। अगर ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर लगते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। यदि आप इस दवा को लेने पर योनि से भारी रक्तस्राव या पेट में दर्द का अनुभव करते हैं तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी अस्थानिक गर्भावस्था हुई है या आप स्तनपान करा रही हैं या अंतर्गर्भाशयी उपकरण का उपयोग कर रही हैं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। आपको गर्भपात के दौरान भारी व्यायाम, दौड़ना और गाड़ी चलाने जैसी जोरदार गतिविधियों से बचना चाहिए क्योंकि यह रक्तस्राव को प्रभावित कर सकता है। गर्भपात पूरा होने की जांच के लिए आपका डॉक्टर अल्ट्रासाउंड या पेल्विक जांच कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।